हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों, यदि आपका canara bank में अकाउंट है और आप atm card के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या फिर कहीं डेबिट कार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो canara bank का आपको ये फॉर्म भरना होगा। तो अभी की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इस फॉर्म को आप कैसे भर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं Canara Bank application form for debit card from. तो यहाँ जो है सबसे पहले आपको अपना एड्रेस यहाँ लिख देना है। एड्रेस यहाँ लिख देने के बाद फिर आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं नेम। तो यहाँ जो है आपको अपना नेम यहाँ लिख देना है। रिक्वेस्ट फॉर कार्ड, तो यहाँ आपको न्यू पे यहाँ टिक कर देना है। डेट ऑफ बर्थ, तो यहाँ जो है आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ लिख देनी है। पैन, यहाँ जो है आपको अपने पैन कार्ड का पैन नंबर यहाँ आपको लिख देना है। मोबाइल नंबर, यहाँ जो है आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ आपको लिख देना है। फिर आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं name as required in the debit card. तो जो आप डेबिट कार्ड के ऊपर जो नेम चाहते हैं वो नेम यहाँ आप लिख देंगे। ब्रांच, आपका canara bank के जिस ब्रांच में आपका अकाउंट है उस ब्रांच का नेम यहाँ आप लिख देंगे। आपका सेविंग अकाउंट है तो यहाँ आप एस बी पे यहाँ टिक कर देंगे। यहाँ जो है आप अपना अकाउंट नंबर यहाँ आप लिख देंगे। फिर आप नीचे आएंगे, आप इस डिक्लेरेशन को ध्यान से यहाँ पढ़ लेंगे। डिक्लेरेशन को ध्यान से पढ़ लेने के बाद यहाँ आप टिक कर देंगे। फिर आप इस डिक्लेरेशन को ध्यान से यहाँ पढ़ लेंगे। पढ़ लेने के बाद फिर आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं signature of the account holder. तो यहाँ जो है आपको अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। फिर आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं फॉर ब्रांच यूज़। ये जो नीचे का पोर्शन है ये बैंक के अधिकारी भरेंगे, इसमें आपको कुछ भी नहीं भरना है। ये सारी चीज़ें भर देने के बाद आपको इस फॉर्म में और कुछ नहीं भरना है। तो आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आया पसंद तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।